Hi guys and welcome back to your own channel Deepak Yadav Science Academy. Welcome to the daily current affairs of 7 of December 2020। तो आज है तारीख 7 दिसंबर 2020। आज की तारीख से जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर आप लोगों को इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है। उस टेलीग्राम के लिंक के ऊपर क्लिक करो और जाकर उस टेलीग्राम के चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहां पर आपको डेली बेसिस पे इस लेक्चर की पीडीएफ तो मिलती ही है, साथ में डेली The Hindu newspaper भी आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो, जो कि आपके यूपीएससी प्रिपरेशन में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाला है। और वो The Hindu newspaper की पीडीएफ आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। जी हाँ, तो जाकर ज्वाइन जरूर करें। नाउ अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसा रेड कलर का बटन आ रहा होगा नीचे की साइड। जिस तरीके से आप लोग सपोर्ट दिखा रहे हो चैनल को, उसके लिए बहुत बहुत thank you, और उसी तरीके से आप लोग आगे भी दिखाते रहना। तो जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहले वो लोग रेड रेड कलर के बटन को दबाकर अपना चैनल सब्सक्राइब, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही साथ अपना सपोर्ट दिखा सकते हैं। ओके, नाउ बढ़ते हैं आगे और आता है हमारा आर्टिकल नंबर वन। इस आर्टिकल में सिंघू बॉर्डर के बारे में बताया गया है, क्योंकि आप लोगों को मालूम है आज के टाइम पर फार्मर्स काफ़ी सारा प्रोटेस्ट कर रहे हैं हमारे सेंटर के द्वारा जो फार्म बिल्स पास करे गए थे उनके अगेंस्ट में। तो ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहने वाला आर्टिकल है। तो सिंघू बॉर्डर के बारे में थोड़ी सी लोकेशन देखेंगे। नाउ इस आर्टिकल को हम लोगों ने Indian Express न्यूज़पेपर से लिया है। ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो ज्योग्राफी कहाँ पे आता है, जीएस पेपर वन में। नाउ अगर हम बात करें तो फार्मर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं सिंघू बॉर्डर के ऊपर। आप लोगों को मालूम ही है क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट, हमारी केंद्र सरकार ने तीन फार्म बिल्स पास करे थे जिसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें लेकर आए थे। एमएसपी को हटाया जा रहा था, एपीएमसी एक्ट्स के अंडर में मंडीज जो थी उनके अंदर चेंजेस लाए गए थे, ठीक है। ये सारी चीज़ें थी, मैं काफ़ी बार एक्सप्लेन कर चुका हूँ। ओके, और मैं एक सेपरेट वीडियो भी लाने वाला हूँ इन तीन फार्म बिल्स के ऊपर, तो उसके लिए वेट करना, क्योंकि अभी यहाँ पर मेरे को टाइम नहीं मिल पा रहा बिल्कुल भी। अभी क्या होता है, बीच में टाइम मिल रहा था तो मैंने काफ़ी सारी वीडियोस अपलोड करी थी, यूपीएससी का सिलेबस अपलोड किया था, आपने देखा हो तो बेस्ट है, अगर नहीं देखा तो जाकर ज़रूर देखना, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूंगा। ओके, नाउ इस वीडियो में सिंह, इस आर्टिकल के अंदर सिंघू के बारे में बात हो रही है। जो फार्मर्स है वो सिंघू बॉर्डर पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं और यहाँ पर उनका कहना है कि 8 दिसंबर को भारत बंद होगा। यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर ये लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। और अगर हम बात करें कि ये अभी यहाँ पर आने वाली पांचवी राउंड टॉक होने वाली है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट बात करेगी फार्मर के लीडर से, ठीक है, जिसमें यहाँ अलग आपस में डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से इस प्रदर्शन को, इस प्रोटेस्ट को रोका जा सके। सिंघू बॉर्डर यहाँ पर फोकल पॉइंट बन चुका है प्रोटेस्ट का, क्योंकि मेन जो प्रोटेस्ट है वो सिंघू बॉर्डर के ऊपर हो रहा है। तो फार्मर यूनियंस जो भी वहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उन्होंने बाकी फार्मर्स को बोला है कि वो लोग भी आएँ, वो सब भी इकट्ठा हों गाजीपुर तिकरी बॉर्डर्स पर, ठीक है, हरियाणा से आ जाएं ये वो सब भी फार्मर्स, और यहाँ पे और जम के प्रोटेस्ट देखने को मिल सकता है। जो सिंघू विलेज है उसको हम लोग सिंघू बॉर्डर कहते हैं, ये याद रखना दिल्ली के अंदर में।
कहाँ पे सिचुएटेड है, एग्जैक्ट लोकेशन आप लोग को देखने को मिलेगी। National highway number one GT road, यहाँ पर पहला विलेज पड़ता है दिल्ली के अंदर में। जब आप एंटर करोगे हरियाणा से तो दिल्ली के अंदर जब एंटर करोगे तो पहला विलेज ही ये सिंघू विलेज मिलेगा, ठीक है। और इस इस विलेज सिंघू विलेज के पास में काफ़ी सारे गांव पड़ते हैं, जैसे कि सिंघोला, अलीपुर, कुंडली, सरसा और जानती कलन। तो इस तरीके के यहाँ पे और भी विलेजेस पड़ते हैं। एग्जैक्ट बात करें तो ये सिचुएटेड है सिंघू हमारा कहाँ पर, near Narela in north west of Delhi. Okay, now उस आर्टिकल को हमने ख़त्म किया। आते हैं हम लोग आर्टिकल नंबर टू के ऊपर। इस आर्टिकल को हम लोगों ने The Hindu न्यूज़पेपर से लिया है और पर्सन इन न्यूज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इस आर्टिकल में एक मेन पर्सनैलिटी है जिनकी अभी डेथ हुई है, तो उन्हीं के बारे में बताया गया। इनका नाम है दिनेश्वर शर्मा, लक्षद्वीप के एडमिनिस्ट्रेटर थे और फॉर्मर इंटेलिजेंस ब्यूरो चीफ भी रह चुके हैं ये। इनका नाम है दिनेश शर्मा, इनकी डेथ हो चुकी है और 66 इयर्स की एज थी। यहाँ पे आप लोग पिक्चर इनकी देख सकते हो। नाउ अगर हम बात करें तो ये शर्मा जी 1979 के बैच के आईपीएस ऑफिसर थे, इंडियन पुलिस सर्विस में यहाँ पे काम किया इन्होंने, बिहार से बिलोंग करते थे। आईबी डायरेक्टर के लिए यहाँ पे इन्होंने सर्व किया 2014 से लेकर 2016 तक। साथ ही साथ इस ब्यूरो को इन्होंने हेड भी किया। और जब यहाँ पे गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था कि जो डिमोनेटाइजेशन नोटबंदी को अनाउंस किया गया था तो यहाँ पे ये हेड बन गए थे ब्यूरो के। उसके बाद जब इनका रिटायरमेंट हुआ, और रिटायरमेंट के बाद इनको अपॉइंट करा गया एज अ इंटरलॉक्यूटर। तो आसाम बेस्ड जो भी इंसर्जेंट ग्रुप्स थे वहाँ पर इन्होंने यहाँ पे उसका आप कह सकते हो अपॉइंट करा गया उन्हें एज अ इंटरलॉक्यूटर। उसके बाद इन्होंने एक कमेटी भी हेड करी थी ताकि जो होम मिनिस्ट्री है उसको रिस्ट्रक्चर करा जाए। तो आप समझ सकते हो बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हो जाते हैं ये। शर्मा जी को यहाँ पे अपॉइंट किया गया था सेंटर स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव के लिए भी। साथ ही साथ आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जम्मू कश्मीर के यहाँ पे कैबिनेट सेक्रेटरी की रैंक भी इनको दी गई थी। और फिर उसके बाद पाँच अगस्त 2019 के बाद जब पार्लियामेंट ने क्या करा, जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस को रिवोक किया और यहाँ पे स्टेट्स को क्या कर दिया गया, दो यूनियन टेरिटरीज के अंदर बांट दिया गया। तो ये जो शर्मा जी थे इनको अपॉइंट किया गया था as a administrator of union territory of Lakshadweep. तो 25 अक्टूबर लास्ट ईयर की बात है, उसके बाद इनकी आज के टाइम पर डेथ हो गई है, तो उसी की वजह से ये पर्सनैलिटी न्यूज़ में है। मैंने इनके बारे में काफ़ी कुछ बता दिया है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए, थोड़ी बहुत बातें न्यूज़ में है ये और आपसे क्वेश्चन बन सकता है ना। उसके बाद आते हैं आर्टिकल नंबर थ्री के ऊपर, इंपॉर्टेंट आर्टिकल, काफ़ी सारा यहाँ पे ये ट्रेंड हो चुका है। ये वाली न्यूज़ क्या है मैं आपको बताऊंगा। इस आर्टिकल को हमने Indian Express न्यूज़पेपर से लिया है। ये अगेन ये पर्सन न्यूज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एक पर्सनैलिटी की बात हो रही है, आप पिक्चर में देख सकते हो एक छोटी सी लड़की है पंद्रह साल की, जिसका नाम है गीतांजलि राव। तो यहाँ पर इसने काफ़ी कुछ नाम रचा दिया है अपना, इंडिया से बिलोंग करती है, ठीक है, अमेरिका में रहती हैं इस समय, तो फिर बहुत ज़्यादा अपना नाम कर दिया है। गीतांजलि राव पंद्रह साल की यहाँ पे ओल्ड इन्वेंटर और साइंटिस्ट है। ये पहली ऐसी बच्ची बन चुकी है जो कि टाइम मैगजीन के कवर पर फ़ोटो छपी है जिसकी, ठीक है, ऐसी पहला यहाँ पे किड बन चुका है। नाउ अगर हम बात करें, गीतांजलि राव का जन्म हुआ था 2005 में, ये एक अमेरिकन इन्वेंटर हैं, ऑथर हैं, साइंटिस्ट हैं और स्टेम प्रमोटर है। आप देख सकते हो 15 साल की उम्र में कितना ज़्यादा इन्होंने कुछ अचीव कर रखा है। साथ ही साथ इन्होंने discovery education three M young scientist challenge भी जीता था 2017 में और इनको रिकग्नाइज़ करा जाता रिकग्नाइज़ करा गया था as a Forbes under thirty under thirty के लिए, क्योंकि इन्होंने काफ़ी सारे इनोवेशंस, नए नए आविष्कार किए थे, उसके लिए यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें अवार्ड्स वगैरह भी मिले हुए हैं। ठीक है, ऑन इट्स दिसंबर फोर ट्वेंटी ट्वेंटी, यहाँ पर चार दिसंबर की बात है 2020 की, जो टाइम मैगजीन आती है उन्होंने क्या बोला, उन्होंने जो अपना कवर पेज था वहाँ पर इस गीतांजलि राव, यहाँ पर एक छोटी सी बच्ची का, एक पंद्रह साल की बच्ची का क्या करा, फ़ोटो छाप दिया है। और यहाँ पर आप लोगों को पता है कितनी ज़्यादा फेमस हो चुकी है गीतांजलि राव। ओके ना उसके बाद आता है हमारा आर्टिकल नंबर फोर। इस आर्टिकल को हम लोगों ने इकोनॉमिक टाइम न्यूज़पेपर से लिया है। अगेन ये इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और आप लोग को मालूम होना चाहिए इन्वायरमेंट कहाँ पे आता है अगर आप लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो जीएस पेपर थ्री में। इस आर्टिकल में एक बर्ड के बारे में बात हो रही है, होबारा बस्टर्ड। तो पाकिस्तान ने अभी क्या करा, रिसेंटली इशू करा, एक परमिट दे दिया है, परमिशन दे दी है किसे, Saudi crown prince Mohammed bin Salman को और कुछ दो मेंबर्स और हैं रॉयल फैमिली के, उन सबको परमिशन दे दी है कि वो अब इसका शिकार कर सकते हैं इस बर्ड का। इसे इंटरनेशनली प्रोटेक्ट करा जाता है, यहाँ पे दिया गया है इंटरनेशनली प्रोटेक्टेड, ये होबारा बस्टर्ड है, तो इसका आप क्या कर सकते हो, हंट कर सकते हो। ठीक है, ऐसा यहाँ पे पाकिस्तान ने परमिट किया। क्यों अब ये पाकिस्तान ने क्यों किया, क्योंकि ये पाकिस्तान के टाइम, विंटर के टाइम पे पाकिस्तान की साइड माइग्रेट करती है। ठीक है, तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें बोली गई पाकिस्तान के द्वारा कि इसको हंट कर सकते हैं हंटिंग सीजन में। हंटिंग सीजन कब है, 2020 और 21 में। ठीक है, 2020 और 21 के जो हंटिंग सीजन होगा उसके अंदर। नाउ जो ये होबारा बस्टर्ड है, ओके, यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जो कि रहती है एरिड क्लाइमेट्स में, और इसकी दो स्पीशीज़ अलग अलग आती हैं, दो प्रजातियां हैं। पहली जो कि नॉर्थ अफ्रीका में रहती है, अगर हम इसका साइंटिफिक नेम देखें तो है क्लैमिडोटिस उंडुलाटा। उसके बाद दूसरी एशिया के अंदर मिलती है जिसका नाम है क्लैमिडोटिस मैक्विनी, इसे हम लोग मैक्वीन्स बस्टर्ड भी कहते हैं। जो ये पॉपुलेशन है एशियन हाउबरा बस्टर्ड की, ये नॉर्थ ईस्ट एशिया से फैली हुई है, सेंट्रल एशिया तक, मिडिल ईस्ट तक, अरेबियन पेनिनसुलर तक, सिनाई डेजर्ट, यहाँ सब ये जो बर्ड्स हम लोगों को मिलती है, ये बस्टर्ड हम लोगों को मिलता है। ओके, अगर हम देखें according to international fund for houbara conservation, जो कि ये इंटरनेशनल फंड दिया जाता है इसको प्रोटेक्ट करने के लिए, इस बर्ड को प्रोटेक्ट करने के लिए, तो उसके अकॉर्डिंग बताया गया कि रफली तैंतीस हज़ार एशियन होबारा बस्टर्ड जो हैं आज के टाइम पर बची हुई हैं। ठीक है, कहाँ पर मिलती हैं, ईरान, पाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान में यहाँ पर देखने को मिलती हैं ज़्यादातर। उसके बाद यहाँ पर ये इसको लिस्ट कर दिया गया है as a vulnerable under IUCN red list status, यानी कि इसमें ये बोला गया कि जो ये बर्ड है इसको, ये जो प्रजातियाँ हैं ये खतरे में हैं, ये जल्दी जल्दी ख़त्म हो रही हैं, तो इनको प्रोटेक्ट करा जाए, इसी वजह से यहाँ पे वल्नरेबल वर्ड यूज़ करा गया है। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं और आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल के ऊपर। इस आर्टिकल को हम लोगों ने पीआईबी से लिया है, साइंस एंड टेक के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। साइंस एंड टेक कहाँ पे आता है? जीएस पेपर थ्री में। आर्टिकल इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट मैं यहाँ पर कवर कर लेता हूँ जब इसमें हमने लिखा रखा है यहाँ पे। तो, तो यहाँ पर क्या बात हो रही है, बेसिकली एक कॉन्फ्रेंस हुई है, उस कॉन्फ्रेंस का नाम है the second cancer genome atlas TCGA। तो जो ministry of science and technology हैं और वाइस प्रेसिडेंट हैं किसके, सीएसआईआर के, council for scientific industrial research के, डॉक्टर हर्षवर्धन, इन्होंने अभी इनॉग्रेट करा, उद्घाटन किया सेकंड टीसीजीए 2020 के कॉन्फ्रेंस का न्यू दिल्ली के अंदर में। नाउ ये टीसीजीए कॉन्फ्रेंस है क्या, यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा कि ये क्या कर देगा, ये क्या करता है, कैंसर वगैरह के ऊपर स्टडी करता है और पब्लिक में यहाँ पर डिटेल्स वगैरह पहुँचाई जाएंगी। ये जो जॉइंट एफर्ट है किस किस के बीच में, यूएस नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट और साथ ही साथ national human genome research institute के द्वारा ये स्टार्ट किया गया था 2006 में, ठीक है। ये लोग क्या करते हैं, साथ में लेकर आते हैं रिसर्चर्स को अलग अलग कैटेगरी से, अलग अलग इंस्टीट्यूशन से, काफ़ी सारे जो रिसर्चर्स होते हैं उनको लाकर स्टडीज़ वगैरह कराई जाती है। ओवर the years जो टीसीजी है इसने जनरेट कर रखा है 2.5 पीटाबाइट्स ऑफ जीनोमिक, एपिजीनोमिक और ट्रांसक्रिप्टोमिक प्रोटोमेटिक डेटा। ये सारा डेटा है किस चीज़ से रिलेटेड, कैंसर से रिलेटेड। तो कैसे हम लोग डायग्नोस कर सकते हैं, कैसे हम लोग ठीक कर सकते हैं, कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं कैंसर को, ये सारी चीज़ें, ये सारी इन्फॉर्मेशन जल्द ही पब्लिक में अवेलेबल कराई जाएंगी, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पर ये टीसीजी हमारा काम कर रहा है। ओके, नाउ अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल आप लोगों को मालूम होगा, ये भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आज का हमारा लास्ट आर्टिकल है, जापान के हायाबूसा टू मिशन के बारे में। इस आर्टिकल को Indian Express न्यूज़पेपर से लिया है, साइंस एंड टेक के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए साइंस एंड टेक कहाँ पे आता है, जीएस पेपर थ्री में। बात एग्जैक्टली हो रही है जापान के हायाबूसा टू मिशन के बारे में। छः साल पहले एक जापान ने हायाबूसा टू मिशन के नाम से लॉन्च किया था एक एयरक्राफ्ट, ठीक है, जो कि यहाँ पर आ, ये आ, लौटने वाला है छः दिसंबर तक को, यानी कि छः दिसंबर हमारी कल थी तो छः दिसंबर को वापस तक यहाँ पे पहुँच चुका है। और कहाँ पे लैंडिंग हुई है इसके अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर लैंडिंग कराई गई है। याद रखना जापान से लॉन्च किया है और ऑस्ट्रेलिया में इसकी लैंडिंग हुई है, ठीक है। और जो ये मिशन है, इस मिशन में क्या हुआ है कि यहाँ पर क्या हुआ, जो भी यहाँ पे गया था ऊपर, तो इसमें इसने सैंपल इकट्ठे किए हैं कहाँ से, एक एस्टेरॉयड है रियुगु, ठीक है, रायुगु बोल देता हूँ, रायुगु एक एस्टेरॉयड है, वहाँ से सैंपल लेके ये वापस अर्थ के ऊपर आया है। और जो ये रायुगी एस्टेरॉयड है तो ये कहाँ पे, जो हमारा सूर्य है, सूर्य के किनारे किनारे चक्कर लगाता है। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं, अब डिटेल में देखेंगे जो हायाबूसा, हायाबासु, सॉरी हायाबूसा कह दिया मैंने, I am sorry guys, अगर आप लोगों ने यहाँ पे हायाबूसा सुना है तो उसको दिमाग से निकाल देना, हायाबासु है। हायाबासु टू मिशन जो है इसको लॉन्च किया गया था दिसंबर में 2014 में, ठीक है। स्पेसक्राफ्ट अभी मैंने शायद स्पेसक्राफ्ट ही बोला था या एयरक्राफ्ट बोला था, ठीक है, तो दो चीज़ें इनको इग्नोर कर देना पर, ठीक है। सुबह तीन बज रहे हैं सुबह के, तो यहाँ पे रिकॉर्डिंग है, अभी अभी नींद इतनी पूरी नहीं हुई है तो एक दो वर्ड निकल जाते हैं, तो आप उसका मुझे बता दिया करो। ओके, तो जो हमारा स्पेसक्राफ्ट है इसको भेजा गया था चौदह, दो हज़ार चौदह की बात है, दिसंबर के महीने में एक स्पेसक्राफ्ट भेजा गया था, ठीक है, छः साल पहले। और उसके बाद यहाँ पे क्यों भेजा था, ताकि जो एक एस्टेरॉयड है रायोगु उसकी हम लोग स्टडी कर सकें और वहाँ से सैंपल कलेक्ट करके अर्थ के ऊपर वो वापस स्पेसक्राफ्ट आ जाए। तो ये फाइनली हो चुका है, उसने स्टडी करके जो सैंपल था उस एस्टेरॉयड से उठाकर वो वापस ऑस्ट्रेलिया के अंदर में लैंड कर चुका है। ये मिशन बिल्कुल सिमिलर है नासा के ओसिरिस रेक्स मिशन से, जो कि मैंने अभी आप लोगों को पढ़ाया था रिसेंटली कि जो नासा का ओसिरिस रेक्स मिशन है ये क्या करेगा, ये सैंपल ले, ले, लेने गया है बेनू से, ठीक है, बेनू एस्टेरॉइड से, ये मैंने आप लोगों को पढ़ाया था। लेकिन हम लोग देखें according to Japanese aerospace exploration agency, ये पहली बार ऐसा हुआ है कि जो प्रेब है, प्रोब है, ये इसने विजिट किया एक सेलेस्टियल बॉडी को under the hundred metres in diameter. Now अगर हम बात करें हायाबासु टू प्रेडिसेसर, जो हायाबासु मिशन था, हायाबासु टू से पहले एक और मिशन था हायाबासु, ठीक है, इसने ये कहाँ से सैंपल लेकर आया था, ये भी एक एस्टेरॉइड से सैंपल लेकर आया था, उस एस्टेरॉइड का नाम था इटोकावा, ठीक है, दो हज़ार दस की ये बात है। तो आप लोग समझ सकते हो कि जो रयोगु है इसे क्लासीफाई करा जाता है as a potential hazardous asteroid, ठीक है, खतरनाक एस्टेरॉइड इसे बोला जाता है। और इसको डिस्कवर करा गया था नाइनटीन नाइंटी नाइन में और इसको रायुडू नाम नाम दिया गया था by the minor planet centre in two thousand fifteen में। और ये तीन सौ मिलियन किलोमीटर्स दूर है अर्थ से, ठीक है। और यहाँ पे बयालीस महीने लगे हैं हायाबुसा टू को पहुँचने में। हायाबुसा टू, देखो यहाँ पे हायाबुसा लिखा है, यहाँ पे हायाबासु लिखा है। ओफो, एक चीज़, एक सेकंड रुक जाओ गाइस, सॉरी गाइस, मैं आप लोग को एक बार और क्लियर करना चाहूँगा, ये हायाबुसा ही है। ओके, हायाबुसा ही है, एक बार और क्लियर करना चाहूँगा, ये चेक हो चुका है, ठीक है। मेरे को यहाँ पे कंफ्यूजन देखने को मिल गई, यहाँ पे हायाबासु में स्प्रिंट हो गया है, तो गाइज उसको भूल जाना, हायाबुसा ही है। ओके, तो यहाँ पे हायाबुसा मिशन था ये फाइनली, तो हमने इसके बारे में डिस्कस कर लिया है ये क्या था। बयालीस महीने लगे इस हायाबुसा को टू को पहुँचने में वहाँ तक, और फिर फाइनली जो है यहाँ पर ये आ चुका है वापस। ओके, तो सॉरी गाइज फॉर इनकन्वीनियंस आज के लिए, तो एक दो मिस्टेक होगी, मैंने बता दी, वैसे करेक्ट कर दिया आप लोगों को, तो कोई वैसी टेंशन वाली बात नहीं है। ओके, तो गाइज मिलते हैं आप लोगों से अगले ही ऐसे नेक्स्ट बेहतरीन वीडियो के साथ। आज के लिए बस इतना ही, आज के लिए bye bye, have a nice day.